Hello guys, welcome back in my new video. मैं हूं आशीष, स्वागत करता हूं आपका आपके अपने channel Ashish tech Guruji YouTube channel में। जैसा कि आप सभी यहां पे देख सकते हैं, मैंने कुछ पार्ट्स रखे हुए हैं जो कि D D free set top box के हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको इस motherboard के ऊपर डिटेल नॉलेज देने वाला हूं। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल और नॉलेजेबल होने वाली है इस D T H motherboard के ऊपर। तो साथ ही मैंने अपने चैनल पर S M P S repairing की बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियोस अपलोड कर रखी हैं। आप उससे देखकर आप इस टाइप की जो कि हम अपने सेटअप बॉक्स में यूज़ करते हैं उस सप्लाई को भी आप रिपेयर कर सकते हो। और साथ में आप कोई भी कैमरे की हो गई या फिर आप कंप्यूटर की भी S M P S repair कर सकते हो। मैंने सभी की वीडियोस अपने चैनल पर ऑलरेडी अपलोड कर रखी हैं, तो आप उन वीडियोस को देखकर बहुत ही अच्छे तरीके से S M P S repairing सीख सकते हो। साथ ही मैंने आपको सर्किट डायग्राम भी प्रोवाइड करा दिया है। तो प्लीज़ इस वीडियो को अभी तक अगर आपने लाइक नहीं करा है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। साथ ही मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को और बेल के आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप उन्हें सबसे पहले देख सकें। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिए ताकि वो भी इस वीडियो से देखकर अपनी नॉलेज को बढ़ा सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो एक छोटे से इंट्रो के बाद। तो चलिए अब हम अपने टॉपिक के ऊपर चलते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो ये है एक डी टी एच का motherboard. तो इसे मैंने रिपेयर करा हुआ है। मैंने आपको इसके बारे में डिटेल पहले ही अपने चैनल पर दे दी थी। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें कौन से पार्ट्स यूज़ करे जाते हैं और उन्हें क्या कहते हैं और साथ ही वो किस तरह से वर्क करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाहता हूं कि अगर आप कोई भी motherboard रिपेयर कर रहे हो या फिर कोई भी डिवाइस रिपेयर करने का सोच रहे हैं तो उसकी आपको प्राइमरी नॉलेज होनी ज़रूरी है। जैसे कि अगर आप कोई भी डिवाइस या motherboard रिपेयर कर रहे हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि उसमें कौन से पार्ट्स यूज़ करे गए हैं और साथ में वो पार्ट्स क्या काम करते हैं। तो इसीलिए मैंने आपके लिए ये वीडियो बनाई है, तो इससे आपको बहुत ही हेल्प मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। तो चलिए गाइज, अब मैं आपको इस motherboard की डिटेल्स दे देता हूँ और साथ में हम ये भी देखेंगे कि इसमें कौन से कंपोनेंट्स का यूज़ करा गया है और वो किस लिए यूज़ करे गए हैं। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं ये रहा हमारा motherboard. तो ये है हमारा पावर कनेक्टर। आप देख सकते हैं यहाँ पे हम पावर सप्लाई इनपुट कराते हैं अपनी पावर सप्लाई से, जो कि डी टी एच में यूज़ करी जाती है। आपको मैंने स्टार्टिंग में दिखा दिया था। और ये है हमारा एक रेगुलेटर जिसका नंबर होता है ट्रिपल वन सेवन। आप यहाँ पे देखिएगा फ्रेंड्स, आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे लिखा है ट्रिपल वन सेवन, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस रेगुलेटर की खास बात यह है कि ये फ्रेंड्स इसी के ऊपर आपको मेंशन कर दिया जाता है कि ये कितने वोल्ट आउट करेगी। जैसे कि आपको यहाँ पर जूम करने पे दिख रहा होगा। तो फ्रेंड्स इस रेगुलेटर पे आपको यहाँ पर वन पॉइंट एट भी लिखा हो सकता है, थ्री पॉइंट थ्री भी, five volt. Friends तो ये अलग अलग वोल्टेज की रेगुलेटर आपको मार्केट में मिल जाएंगी। तो यहाँ पर बेसिकली दो टाइप की रेगुलेटर यूज़ की जाती है, एक वन पॉइंट एट की और एक वन पॉइंट टू की। तो फ्रेंड्स हो सकता है आपके motherboard में वन पॉइंट टू का यूज़ करा गया हो, लेकिन फ्रेंड्स मेरे पास जो ये motherboard है इसमें वन पॉइंट एट की रेगुलेटर यूज़ करी गई है। तो इसकी फर्स्ट पिन जो होती है फ्रेंड्स ये हमारी इनपुट होती है, सेकंड पिन आउटपुट होती है और थर्ड पिन ग्राउंड होती है। तो ग्राउंड हमारा ये जो पूरा बॉडी में ग्राउंड होता है फ्रेंड्स उसके साथ कनेक्ट होता है और फर्स्ट पिन पे इस पावर सप्लाई से थ्री वो थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट आता है। तो वो तो यहाँ से थ्री पॉइंट थ्री आने के बाद यही थ्री पॉइंट थ्री हमारी मेमोरी आई सी, जिसे हम फ्लैश आई सी या बायोस आई सी भी कहते हैं, उसमें पिन नंबर एट पर जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारे डॉट वाला एरिया है, तो ये हमारे पिन नंबर वन है और ये हमारे पिन नंबर एट है। तो इस पिन नंबर एट पे हमें थ्री पॉइंट थ्री मिलेगा और यहाँ से हमारी वन पॉइंट एट वोल्ट निकलती है जो कि हमारी रैम के लिए जाती है। तो रैम के लिए जाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से ही one point two volt release होते हैं जो कि हमारे प्रोसेसर के लिए जाते हैं, जो कि हमारे कोर वोल्टेज होते हैं। तो ये होते हैं हमारे वोल्टेज की कॉन्फ़िगरेशन। अब मैं आपको बता देता हूँ फ्रेंड्स ये क्या है। तो ये हमारी एक रैम है। एल ई डी टी वी के बारे में जानते हैं तो आपको भी पता होगा कि एल ई डी टी वी के अंदर जो motherboard यूज़ करा जाता है फ्रेंड्स उसमें भी सेम इसी तरह से चीज़ें लगी होती है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा डिस्प्ले कनेक्टर है फ्रेंड्स, तो उसमें आपको वहाँ पर L V D S connector मिल जाएगा जो कि हमारी पैनल के लिए जाता है। और ये हमारी मेमोरी आई सी है जिसमें हमारी सॉफ्टवेयर होती है। तो इस कार्ड में मैंने सॉफ्टवेयर भी कर रखा है। आपको अगर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपको सॉफ्टवेयर से भी रिलेटेड वीडियोस प्रोवाइड करा दूंगा। और साथ में मैं आपको इस डी टी एच कार्ड में कैसे प्रोग्राम करा जाता है यानी सॉफ्टवेयर करा जाता है उसके ऊपर भी वीडियो बनाकर दे दूंगा फ्रेंड्स, लेकिन आपको कमेंट पहले करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं ये हमारी मेमोरी आई सी है और ये हमारा प्रोसेसर है। तो फ्रेंड्स इस प्रोसेसर में इनबिल्ट हमारी ऑडियो आई सी होती है। फ्रेंड्स ये जो आई सी आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये हमारी ऑडियो के लिए नहीं होती फ्रेंड्स, लेकिन ये हमारी ऑडियो ही रिलीज़ करती है। क्योंकि इसका नंबर मैं आपको अगर बताता हूँ फ्रेंड्स, तो अगर आप ऑडियो फील्ड से हैं तो आपको पता चल जाएगा फ्रेंड्स कि मैं किस आई सी की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे लगा होता है फ्रेंड्स पैंतालीस अंठावन, जो कि हमारी एक ऑपरेशनल एम्पलीफायर है जिसे हम ऑप एम्प भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें बेसिकली ये होता है फ्रेंड्स, जब भी हमारे प्रोसेसर से ऑडियो आउटपुट होती है तो इन ट्रैक्स की मदद से यहाँ पर कुछ फिल्टर वगैरह लगकर इस इस आई सी में इनपुट कराई जाती है और यहाँ से ही हमारी ऑडियो आउटपुट जाती है जो कि हमारे यहाँ पर एल और आर के चैनल से निकलती है। तो फ्रेंड्स अगर आपके कार्ड में ऑडियो से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आप इस आई सी को ही टारगेट करिएगा फ्रेंड्स, आपकी हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन अगर आपके कार्ड में आईसी रिप्लेस करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती फ्रेंड्स, तो आप ऐसा कर सकते हैं, इसके अंदर जो पिन है हमारी फ्रेंड्स, ऊपर वाली हमारी ग्राउंड होती है और अंदर वाली पिन हमारी प्लस की होती है। तो फ्रेंड्स ये जो आप देख रहे हैं ये हमारी पॉजिटिव की है। तो यहाँ से हम एक वायर जंपर उठा लेंगे और यहाँ पे आप ट्रैक पे अगर चेक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे पीएफ के पास आपको ऑडियो मिलेगी। आपको कार्ड ऑन करने के बाद उस वायर को यहाँ पे टच करके चेक करना है फ्रेंड्स। आप जहाँ पे भी आपको ऑडियो मिलती है आप वहाँ से उसे जंपर करके अपनी ऑडियो की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। फ्रेंड्स अब मैं चलता हूँ आपको वीडियो की प्रॉब्लम के ऊपर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा वीडियो का सॉकेट है और ये हमारा वीडियो का कनेक्टर है। तो अगर आपके कार्ड में वीडियो से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आपको सबसे पहले इस मॉसफेट को चेक करना है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। फ्रेंड्स किसी किसी कार्ड में यहाँ पे मॉसफेट की जगह ट्रांजिस्टर भी लगा होता है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा कि यहाँ पे ट्रांजिस्टर मैं क्यों बोल रहा हूँ या मॉसफेट क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर फ्रेंड्स दो टाइप के कार्ड्स आते हैं। एक कार्ड आता है फ्रेंड्स जिसमें प्रोसेसर हमारा इस टाइप का लगा होता है और दूसरे में बहुत ही छोटी आईसी का कार्ड होता है, तो उसमें अलग सिस्टम होता है फ्रेंड्स। तो इसीलिए मैं आपको दोनों चीज़ ही बता रहा हूँ। तो जो हमारा अगर ट्रांजिस्टर होगा फ्रेंड्स यहाँ पर, तो उसके बेस पिन पर इस प्रोसेसर से एक सिग्नल आएगा जो कि स्विचिंग कराएगा, और स्विचिंग कराने के बाद यहाँ पर जो हमारी इस प्रोसेसर से सिग्नल निकलेगी वीडियो की, वो हमारी स्विचिंग होने के बाद इस कनेक्टर से निकलता है। तो आपको इसे चेक कर लेना है। अगर यहाँ पे कोई प्रॉब्लम होता है तो आप इसकी एमीटर और कलेक्टर पिन को शॉर्ट कर दीजिए या फिर ड्रेन टू सोर्स को शॉर्ट कर दीजिए, तो आपका काम हो जाएगा अगर वीडियो से आपकी रिलेटेड प्रॉब्लम आती है। उसके बाद आप यहाँ पे दो ट्रांजिस्टर देख रहे होंगे जिनका नंबर पिचासी पचास होता है। यहाँ पर पीएनपी ट्रांजिस्टर यूज़ करे जाते हैं। आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो आपको नंबर दिख रहा होगा, पिचासी पचास ट्रांजिस्टर लगे होते हैं। ये पीएनपी ट्रांजिस्टर होते हैं फ्रेंड्स। तो ये ट्रांजिस्टर बेसिकली यहाँ पर इस टाइप से वर्क कर रहे होते हैं। यहाँ पे हमारी एक पीडब्ल्यूएम आईसी की तरह ये वर्क करती है, जो कि हमारे इस प्रोसेसर से ही सिग्नल लेके इस दोनों ट्रांजिस्टर को स्विचिंग कराया जाता है वन बाय वन। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं ये है हमारी एक सिग्नल आईसी, यानी कि नेटवर्क आईसी भी हम इसे कह सकते हैं। तो जो सिग्नल फ्रेंड्स हमें मिलते हैं एलएनबी के थ्रू, वो इसमें पहले इनपुट होते हैं और यहाँ से ही एक कनेक्शन जाता है जो कि हमारे प्रोसेसर पे आता है। तो इससे यहाँ पे सेंस कराई जाती है कि हमारे कितने सिग्नल आ रहे हैं और कौन चैनल हमने सिलेक्ट करा हुआ है। तो यहाँ से हमारी, अगर आपके कार्ड में वीक सिग्नल की प्रॉब्लम आती है, यानी कि अगर आपके बॉक्स में वीक सिग्नल आते हैं, तो आप इस पहले पीएफ को चेंज कर दीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यहाँ से आप इस पीएफ को चेंज कर देंगे तो आपकी वीक सिग्नल की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और आप देख सकते हैं यहाँ पे एक क्रिस्टल लगा हुआ है, ट्वेंटी सेवन में थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़ का क्रिस्टल लगा होता है, आप देख सकते हो, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा।
तो यहाँ पर जो क्रिस्टल है फ्रेंड्स, इसका बेसिकली काम ये होता है कि यहाँ से हमें एक क्लॉक सिग्नल मिलता है जो कि हमारी प्रोसेसर पर ही जाता है। तो अगर आपके कार्ड में डेड प्रॉब्लम है, यानी कि अगर आपका कार्ड डेड है फ्रेंड्स, तो आप इस क्रिस्टल को भी रिप्लेस करके देख सकते हैं। और आपको क्रिस्टल चेक करने का तरीका मैं बता देता हूँ। जब आपका कार्ड ऑन होगा तो इसकी जो दो पिन हैं फ्रेंड्स, इस पर आपको ग्राउंड से चेक करना है। आपको यहाँ पे लगभग एक से डेढ़ वोल्ट के करीब यहाँ पर मिलेगा। अगर आपको यहाँ पे वोल्टेज नहीं मिलता है तो आप इसे डायरेक्टली चेंज करके ही चेक करिएगा, आपका जो कार्ड है वो रिपेयर हो जाएगा। तो ये थी कुछ बेसिक जानकारियाँ जो कि आप घर पर ही अपने डी टी एच बॉक्स में चेक करके अपने डी टी एच बॉक्स को रिपेयर कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको मेरी दी गई नॉलेज पसंद आई होगी और आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। साथ ही चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को और बेल के आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सकें। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye friends, have a nice day, good day.